नमस्कार किसान मित्रों किसान मित्रों आज हम बात करेंगे खीरा की उन्नतशील पांच प्रजातियों के बारे में, जो आप लगाकर ठंडी के मौसम में लगाकर और कम से कम लागत में अधिक से अधिक मुनाफा ले सकते हैं, अधिक से अधिक उत्पादन होता है जिनका। इन पांच प्रजातियों के बारे में हम आपको बताएंगे कि किन किन प्रजातियों को आपको ठंडी में लगाना चाहिए और अच्छा उत्पादन इनसे ले सकते हैं। खीरा की फसल ठंडी के मौसम के लिए उत्पादन की दृष्टि से बहुत ही अच्छा समय होता है किसान भाइयों। वैसे तो खीरा की खेती सभी मौसमों में की जाती है, लेकिन गर्मी के मौसम में खीरा की खेती करने से आपको खीरे की खेती से संबंधित बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे फूल का गिरना, फल का रंग लाल पड़ जाना, पौधों पर अनेकों प्रकार की कीटों का सीधा अटैक होना आदि समस्याओं से आपको गुजरना पड़ता है, जिससे लागत में बढ़ोतरी हो जाती है और आपका मुनाफा कम हो जाता है। किसान भाइयों, ठंडी के मौसम में बोई जाने वाली कुछ फसलों जैसे उन्नतशील जो प्रजातियां हैं उनके बारे में नंबर एक पर आती है किसान भाइयों rupali kheera, जो कि Sunrising Seeds Private Limited company का है। किसान भाइयों, इसकी बुआई आप 15 जनवरी से 15 फरवरी के मध्य कर सकते हैं। ये अधिकतम तापमान सहन करने वाला, पतला लंबा और हरा खीरा होता है, टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता है, देखने में सुंदर सुडौल बहुत ही ज़बरदस्त होता है। किसान भाइयों, ये बुआई के 35 से 40 दिन में इसमें फूल फल आने लगते हैं और 45 से 50 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 55 दिनों में आप इसकी पहली तुड़ाई कर सकते हैं। Sunrising Seeds Private Limited company का जो rupali kheera है उसकी प्रथम तुड़ाई आप 45 से 55 दिन में कर सकते हैं। किसान भाइयों, दूसरे नंबर पर जो खीरा आता है वह होता है मालिनी। malini खीरा की बुआई आप 15 दिसंबर से 15 जनवरी तक कर सकते हैं। उसके बाद ये इसमें गर्मी की सहनशीलता जो होती है वह कम होती है, तो इसलिए इसकी बुआई 15 जनवरी के बाद आप ना करें। बुआई के लगभग 40 से 45 दिनों में इसमें फूल फल आने लगते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर किसान भाइयों आता है chitra kheera, जो कि एस एन हाईवेज कंपनी का आता है। बहुत ही सुंदर सुडौल और इसका रंग, फल का जो रंग होता है वह हरा, अधिकतम गर्मी सहन करने वाली प्रजाति होती है। हाईवेज कंपनी की जो chitra kheera आता है बहुत ही बढ़िया, लगभग इसकी पैदावार 40 से 45 दिन में इसकी पहली तुड़ाई आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, चौथे नंबर पर आता है nazia kheera, जो कि ईस्ट वेस्ट कंपनी का है। इसकी बुआई आप 15 जनवरी से 15 फरवरी तक कर सकते हैं और देखने में हरा, सुंदर व सुडौल होता है। इसके बाद किसान भाइयों, आप नामधारी सीड का जो 404 खीरा आता है, इसकी बुआई कर सकते हैं। इसकी बुआई आप लगभग 15 जनवरी से 15 फरवरी तक कर सकते हैं और अच्छा उत्पादन आप ले सकते हैं। किसान भाइयों, आपको हम बता दें कि खीरे को जितनी ही ठंडी के मौसम में बोया जाए, इसको अधिक से अधिक ठंड की आवश्यकता होती है। ठंड के मौसम में यदि खीरा बोया जाता है तो इसका उत्पादन आप अधिकतम ले सकते हैं। इसमें रोग बीमारियां कोई नहीं होंगी और यदि आप ठंडी के मौसम में खीरे की खेती करते हैं तो लगभग कीटों का प्रकोप ना के बराबर होता है। आप कम से कम लागत लगाकर आप कम से कम खर्च में अधिक से अधिक उत्पादन ले सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आपको दिसंबर माह में खीरे की खेती करना है तो आप मालिनी, जो कि सेमनीज कंपनी का खीरा आता है, उसकी बुआई आप कर सकते हैं, क्योंकि यह ठंडी के मौसम में भी इसका अंकुरण हो जाता है। अन्य प्रजातियों का अंकुरण गर्मी पर निर्भर करता है कि इसका तापमान कितना है। लगभग इसके अंकुरण के लिए 20 से 22 डिग्री सेल्सियस तापमान आवश्यक होता है, तभी बीज का अंकुरण होगा, अन्यथा आपका बीज खराब हो जाएगा, सड़ जाएगा और आपका नुकसान हो जाएगा। तो आपको इसका ध्यान रखना है कि यदि आप दिसंबर के माह में खेती करना चाहते हैं तो मालिनी बीज का प्रयोग करें।